हाय गाइस, मैं एक बहुत ही शानदार गैजेट के ऊपर बात करने वाला हूँ और वो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल साबित हो सकता है, और वो है Spy Button camera. अधिकतर लोगों को ये परेशानी होती है कि button camera ko kaise use करते हैं, जैसे कि वीडियो कैसे रिकॉर्ड करना है, सिर्फ Audio कैसे रिकॉर्ड करना है, इसका प्राइस क्या है, कितने देर तक charge kare, और हाँ, अगर button camera काम ना करने लगे तो क्या करें, और भी बहुत कुछ। तो आप बने रहिए मेरे इस वीडियो के साथ और इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, क्योंकि मैं हर एक पॉइंट इस वीडियो में कवर करने वाला हूं। तो चलिए गाइस, बिना देरी किए हुए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि इस button camera में कौन-कौन सा की प्रेजेंट है। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि इस button camera में total 6 अपीयरेंस की मौजूद है। Number 1 charging point, number 2 memory card के लिए, यहाँ पर देखिए मेमोरी इसमें है, मेमोरी इंसर्ट करने के लिए। नंबर 3 पावर बटन जो कि है ऑन ऑफ करने के लिए। नंबर 4 वीडियो शूट करने के लिए, वीडियो प्लस Photo शूट करने के लिए। और नंबर 5 है इंडिकेटर, जो कि बताएगा वीडियो हो रहा नहीं हो रहा, इसके बारे में जानकारी देगा हमें। और नंबर 6 है कैमरा, जिससे कि हम लोग रिकॉर्ड करेंगे वीडियो, Photo क्लिक करेंगे। चलिए गाइस, अब हम कुछ मेन पॉइंट के ऊपर बात कर लेते हैं। पॉइंट नंबर 1 है कि charge kaise kare. जब आप फर्स्ट टाइम button camera को use करने जा रहे हैं तो button camera को 3 घंटा charge करने के बाद ही use करें। और हाँ, हमेशा आपको 3 ही घंटा button camera को charge करना है। charge करने के बाद आप button camera को 1 से 2 घंटा तक use कर सकते हैं। charge करने के लिए button camera के बॉक्स में डाटा केबल दिया है, देखिए कुछ ऐसा। इस डाटा केबल का use करके हमें button camera को charge करना है। डाटा केबल का जो छोटा वाला पिन है वो आपको button camera में लगाना है और जो बड़ा वाला पिन है उसको आपको चार्जर से कनेक्ट करना है। चार्जर को मेन बोर्ड में लगाना है। मेन बोर्ड में लगाते ही जो कैमरा है वो वाइब्रेट करने लगेगा और कुछ देर बाद अपने आप वाइब्रेशन बंद हो जाएगा, मगर जो रेड लाइट है वो कंटिन्यूस ब्लिंक करता रहेगा। देखिए ये जो है ब्लिंक कर रहा है, मतलब आपका जो charge है वो हो रहा है। पॉइंट नंबर 2, Photo kaise क्लिक करें या खींचें। Photo क्लिक करने के लिए सबसे पहले आपको मेमोरी कार्ड इंसर्ट करना है, ये देखिए ऐसे। उसके बाद ये जो पावर बटन है उसको कुछ देर तक प्रेस करना है। प्रेस करते ही कैमरा वाइब्रेट करने लगेगा और रेड लाइट ऑन हो जाएगा। देखिए कुछ इस तरह से। थोड़ी देर वाइब्रेट करने के बाद अपने आप वाइब्रेशन बंद हो जाएगा और जो रेड लाइट है कंटिन्यूस ऑन रहेगा, मीन्स अब कैमरा जो है नॉर्मल मोड में है। Photo क्लिक करने के लिए सिंपली वीडियो, वीडियो बटन जो है उसको सिर्फ एक बार प्रेस करना है, तो Photo क्लिक हो जाएगा और मेमोरी में सेव हो जाएगा। ये देखिए कुछ Photo जो कि मैं button camera से लिया हूँ।
पॉइंट नंबर थ्री, वीडियो कैसे रिकॉर्ड करें। वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए सिंपली सेम प्रोसेस है। सबसे पहले मेमोरी कार्ड डालना है, डालने के बाद ये जो पावर बटन है उसको प्रेस करना है। प्रेस करने के कुछ देर बाद जो रेड लाइट है वो कंटिन्यूस ऑन रहेगा, देखिए इस तरीके से।
मीन्स कैमरा अभी नॉर्मल मोड में है।
अब वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए सिंपली ये जो वीडियो बटन है उसको आपको कुछ देर प्रेस करना है। प्रेस करते ही जब दो बार वाइब्रेट करे और साथ ही साथ दो बार लाइट ब्लिंक करेगा तो समझ जाइए कि ये जो वीडियो हो रहा है आपका। वीडियो को सेव करने के लिए सिंपली वीडियो बटन को आपको एक बार प्रेस करना है। प्रेस करते ही वाइब्रेट करेगा और जो रेड लाइट है कंटिन्यूस ऑन रहेगा, देखिए ऑन हो गया। मीन्स कैमरा अभी नॉर्मल मोड में है और वीडियो सेव हो गया। अब कैमरा को ऑफ करने के लिए ये जो पावर बटन है उसको थोड़ी देर तक प्रेस करके रहिए तो वाइब्रेट करके कैमरा बंद हो जाएगा और मेमोरी निकाल के आप इस वीडियो को देख सकते हैं। ये कुछ वीडियो है जो कि मैंने बटन कैमरे से लिया हूँ। पॉइंट नंबर फोर है कि सिर्फ Audio कैसे रिकॉर्ड करें। फिर से वही सेम प्रोसेस, button camera में मेमोरी कार्ड इंसर्ट करना है, पावर बटन को प्रेस करना है और रेड लाइट कंटिन्यू ऑन होने के बाद Audio रिकॉर्डिंग करने के लिए पावर बटन को सिर्फ एक बार प्रेस करना है। प्रेस करते ही ये जो button camera है वो सिक्स टाइम वाइब्रेट करेगा और साथ ही साथ ये जो रेड लाइट है वो भी सिक्स टाइम ब्लिंक करेगा, देखिए ऐसे। अब आपका रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो गया है। अब इस रिकॉर्डिंग को सेव करने के लिए फिर से पावर बटन को एक बार क्लिक करना है तो रिकॉर्डिंग सेव हो जाएगा और कैमरा फिर से नॉर्मल मोड में आ जाएगा। अब कैमरा को ऑफ़ करने के लिए ये जो पावर बटन है इसको थोड़ी देर तक प्रेस करके रहिए तो वाइब्रेट करके कैमरा ऑफ हो जाएगा और मेमोरी को निकाल कर आप Audio को सुन सकते हैं। ये कुछ Audio जो कि मैंने इस button camera से किया हूँ।
हेलो गाइस, मेरे इस Technical Name Kaif चैनल को सब्सक्राइब करिए और ये button camera वाला वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि सब लोगों के पास ये button camera का जानकारी पहुंच सके। Thank you.
अब हम लोग समरी देख लेते हैं, फ़ोटो, वीडियो, Audio कैसे रिकॉर्ड करें एक बार में बिना मेमोरी कार्ड को बार बार निकाले हुए। सबसे पहले आपको मेमोरी कार्ड को इंसर्ट करना है। इंसर्ट करने के बाद ये जो पावर बटन है उसको प्रेस करना है। प्रेस करते ही कैमरा वाइब्रेट करेगा और रेड लाइट कंटिन्यूस ऑन हो जाएगा। अब फ़ोटो क्लिक करने के लिए आपको वीडियो बटन को एक बार प्रेस करना है। प्रेस करते ही कैमरा एक बार वाइब्रेट करेगा और साथ ही साथ ये जो रेड लाइट है वो एक बार ब्लिंक करके कंटिन्यू ऑन हो जाएगा। मीन्स फ़ोटो मेमोरी में सेव हो गया है और button camera नॉर्मल मोड में आ गया है।
वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए आपको वीडियो बटन को थोड़ी देर प्रेस करना है। प्रेस करते ही कैमरा दो बार वाइब्रेट करेगा और साथ ही साथ रेड लाइट दो बार ब्लिंक करके बंद हो जाएगा। रेड लाइट बंद होते ही वीडियो स्टार्ट हो जाएगा। अब वीडियो को मेमोरी में सेव करने के लिए सिंपली वीडियो बटन को सिर्फ एक बार प्रेस करना है। प्रेस करते ही कैमरा एक बार वाइब्रेट करेगा और रेड लाइट कंटिन्यूअस ऑन हो जाएगा। मीन्स कैमरा नॉर्मल मोड में आ गया है और वीडियो मेमोरी में सेव हो गया है। Audio रिकॉर्ड करने के लिए पावर बटन को सिर्फ एक बार प्रेस करना है। प्रेस करते ही कैमरा सिक्स टाइम वाइब्रेट करेगा और साथ ही साथ रेड लाइट भी सिक्स टाइम ब्लिंक करके बंद हो जाएगा। रेड लाइट बंद होते ही Audio स्टार्ट हो जाएगा। अब Audio को मेमोरी में सेव करने के लिए सिंपली पावर बटन को सिर्फ एक बार प्रेस करना है। प्रेस करते ही कैमरा एक बार वाइब्रेट करेगा और रेड लाइट कंटिन्यू ऑन हो जाएगा। मीन्स कैमरा नॉर्मल मोड में आ गया है और Audio आपका मेमोरी में सेव हो गया है। अब कैमरा को ऑफ करने के लिए ये जो पावर बटन है इसको थोड़ी देर तक प्रेस करके रहिए तो वाइब्रेट करके कैमरा ऑफ हो जाएगा। Point number five, video plus audio plus photo kaise dekhen। Photo, video, Audio जो कि हम लोगों ने Button camera से रिकॉर्ड किया है, इसको mobile phone में देखने के लिए सबसे पहले आपको Button camera से मेमोरी कार्ड को बाहर निकालना होगा और इस मेमोरी कार्ड को USB SD card reader में लगाना है और USB SD card reader को माइक्रो USB OTG cable में लगाना है। अब दोनों को मोबाइल के जो चार्जिंग पॉइंट है उसमें लगाना है। तो चलिए अब हम mobile phone पे आते हैं। ये देखिए हम आ गए हैं मोबाइल के स्क्रीन पे। स्क्रीन पे आते ही आपको सेटिंग पे क्लिक करना है। उसके बाद सर्च बॉक्स में सर्च करना है OTG, then reverse charge and OTG पे क्लिक करना है। फिर रिवर्स चार्ज एंड OTG को आपको ऑन कर लेना है। उसके बाद आपको जाना है फाइल मैनेजर में। फाइल मैनेजर में जाने के बाद यू डिस्क के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा। उसके बाद आपको DCIM पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही जो भी हम लोगों ने photo, video, audio button camera से रिकॉर्ड किया है वो सब देखिए यहाँ पर आ गया। ये देखिए ये फ़ोटो है और ये फ़ोटो है और देखिए ये रिकॉर्डिंग है।
हेलो गाइस, मेरे इस टेक्निकल।
तो चलिए अब हम वीडियो को देखते हैं। ये क्या, वीडियो तो चल नहीं रहा, कोई दिक्कत नहीं। वीडियो देखने के लिए आपके मोबाइल में MX प्लेयर होना बहुत ज़रूरी है। चलिए देखते हैं वीडियो को kaise देखना है। सबसे पहले ये जो दोनों वीडियो है उसको आप सिलेक्ट कर लिए। सिलेक्ट करने के बाद ये जो मूव या कट का ऑप्शन रहेगा उस पर आपको क्लिक करना है। आपको बैक बटन पे क्लिक करना है और देखिए ऐसे इंटरफेस खुल जाएगा। उसके बाद आपको SD कार्ड में जाना है। SD कार्ड में इंटर करने के बाद आप किसी भी फाइल में वीडियो को पेस्ट कर दें। ये देखिए दोनों वीडियो SD कार्ड में आ गया है। उसके बाद MX प्लेयर को ओपन करना है और जिस फाइल में वीडियो पेस्ट किए हैं उसी फाइल में जाकर देखें। मैंने इमेज फाइल पर वीडियो को पेस्ट किया है तो मैं इमेज पर क्लिक करूँगा। ये देखिए वीडियो आ गया और वीडियो प्ले भी हो रहा है।
पॉइंट नंबर सिक्स और लास्ट पॉइंट, button camera काम ना करने लगे तो क्या करें। अगर आपका button camera काम ना करने लगे, एग्जाम्पल में आप वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं और रिकॉर्ड करते करते कैमरा वाइब्रेट करके बंद हो गया और button camera सही से काम नहीं कर रहा है, तो button camera को वापस से सही करने के लिए हमेशा तीन पॉइंट आपको फॉलो करना है। वन, button camera को तीन घंटे के लिए charge करें। टू, आप जब भी मेमोरी कार्ड को button camera में लगाएं तो लगाने से पहले मेमोरी कार्ड को पूरी तरह से क्लीन कर ले, मतलब फॉर्मेट कर ले, और फिर button camera में मेमोरी कार्ड को इंसर्ट करें। और हाँ, टू जी बी से लेकर आठ जी बी तक मेमोरी कार्ड use kare तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। थ्री, button camera को रिबूट करते रहें। रिबूट करने के लिए सबसे पहले
वीडियो बटन को लॉन्ग प्रेस करना है और साथ ही साथ पावर बटन को भी प्रेस करना है, मीन्स दोनों बटन एक साथ प्रेस होना चाहिए। इससे आपका कैमरा रिबूट हो जाएगा और फिर से button camera सही तरीके से काम करने लगेगा और कैमरा को use करते समय आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर होती है तो फिर से आपको यही पॉइंट को फॉलो करना है। और हाँ, रिबूट करने से वीडियो या Photo या Audio पर कोई असर नहीं होगा, मीन्स डिलीट नहीं होगा। आप कभी भी button camera को रिबूट कर सकते हैं use करने से पहले या use करने के बाद। चलिए गाइस, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को अभी के अभी लाइक कर दे, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हाँ, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं इस वीडियो का पार्ट टू बहुत जल्द से जल्द लाने वाला हूँ। उसमें आपको बताया जाएगा कि इस button camera को कैसे ख़रीदना है, इसका प्राइस क्या है, इसका Audio रेंज कितना है, ई टी सी। अगर आपको button camera के रिगार्डिंग कोई भी दिक्कत या परेशानी है तो आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं।